कि टेश्य वीडियो अबाट पी कावज एक ही वीडियो थी जो छूटरी थी इसके बाद में सनमोडो ग्राउड माउंट की वीडियो बनाऊंगा लेकिन आज का वीडियो में आपको ग्राउंड माउंट का पूरा जितना भी आपका डौट है सारा क्लियर कर दूंगा इचली यूरे के ओपर थी आयरे रिच ग्राउंड माउंट में एक चीज अच्छी होती है जब आप इसके रिपोर्ट बनाते हो तो उना उसकी जो यह आप एरे का जो वह होता है ना स्क्रॉक्चर वह बन के आजाते हैं अपने तो सबसे मेन तो रिपोर्ट ही होते है उसके पाद तो लग जाता है मेरी वीडियो बहुत लोंग रहती है लेकिन मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा तो वीडियो इसकी मत करना और ध्यान से समझना इस फाइल को तो ठीक है यहां पर भक्तोदी खत्म करते हैं मेरे पास इंपूट में क्या है मेरे पास इंपूट में एड्रस घर का एड्रस जहां ग्राउंड मॉंट है मेरे पास एक परपोजल यहां पर मुझे मॉझे मॉडियूल लगाने है मेरे को दे रखा है 46 in face IQ7 के माइक्रो इंवर्टर लगाने है और 47 REC 400 AA के पी और ब्लैक मॉडियूल लगाने है और इंटर कनेक्शन मेरे को कहा है ताइम एथोड मतलब कि MSV में जगा खाली है तो लोड ब्रेकर करतो ठीक है तो जहां से दिखना वीडियो और मैंने कैड खूल रखी अपनी यहां पर और मैं कैसे फाइल बनाता हूं देखते रहना और मेरे पास कोई आयरे रिच की कोई रिपोर्ट नहीं मिली है मुझे मुझे सब कुछ खुद करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी कंपनीज में हम इस फ्लेंट को जब आप यहां पर आपर बाच और हम आप यहां पर और यहां पर और भी चाहिए मृण ब्लास्ट और बिच्डि दुरोफ पिच्डि रूफ में भी आइरे रिच की वेबसाइट की ज़रूद पढ़ती है एक मैंने तो खूल रखा है तो आपको सबसे पहले तो इस साइनिंद करना पड़ेगा वो तो आपको नहीं प्रता सकते कि साइनन कैसे करना तो मैं अई तो कुछ भी नहीं है तो मैंने साइन इन कर दिया था मैं नीव प्रोजेक्त में जाऊंगा यहां पर लिकए मैं घ्लिक कर दिया तो इद्धियो को स्लो में चला ले ले ना देख लेना तो मैंने अब क्लिक के आप क्या है अब मेर को सबसे पहले एड्रस कपी कणना है और यहां सर्च बारद यहां पर देखा है तो मेरा घर सही मिल चुक है मुझे आयरेटीस ग्राउंड मांट में यह दिक्कते लिए गलत गलत जगाओं पर बताता है तो ठीक है यूनिरेट की ग्राउंड मांट में आप एड्रस उसे हमेशा उठाके घर के उपर ऐसे रख देना ठीक है तो उसने आपको इसलिए ऑप्शन दिया है ताकि आप इसे फिक्स कर पाओ ठीक है यहां पर मैंने इसे फिक्स कर दिया और मैं यहां से स्कॉल करता हूं उपर की तरफ और मैंने यहां पर क्लिक कर दिया ठीक है अब आगया भाई अब एक प्रोजेक्ट नेम पूछ रहा है प्रोजेक्ट नेम मैंने प्रोजेक्ट नेम यानि के वह कहां एक काम चल रहा है आप कहां की फाइल का रोड टैक्स या फिर कैलिफोर्निया तो आप जो हर फाइल में यूज करते हो वह यह यूज करिए फिलाल के लिए मैं 7-10 जो डिफॉल्ट है वही रहने दूंगा और यह तो वैसे इंपुट में दिया रहता है कई फाइलों में लेकिन आयरेंड इश्की में से पर आ जाती है कस्तमर की ही तरब से वह रिपोर्ट भी देता है वहां से आपको वैल्यू भनने पड़ती है नहीं नहीं दे रखी है तो आप जो कंपनी में जहां के एस सी और यूज करते जिसे स्टेट के लिए वह ही यूज करें आपकी कहां की ऐसे कालिफोर्निया मैक्सि सोलर एंड मेरा मॉडल नंबर है अगर इस नाम से कोई आता है तो अच्छा है हाँ यही है मेरा 30 mm वाला ठीक है तो आपको भी ऐसे यहां पर अपना मॉडल नंबर और मॉडूल का नाम भरना है ठीक है और बस मेरा यहां तक का काम हो गई इसनो लोड पूछ रहा है विंडी स्पीड पूछ यह आपको कहां से बनने है एटी सी हजार्ड वेब साइट से मेरे को लगता है आपको बताने की जुरूत नहीं पड़ेगी और फिर भी नहीं पता तो एटी सी हजार्ड पता चुका हूं इस सब्साइट के बारे में ओमाइगाड यह क्या खुल गया है एटी सी हजार्ड मैं साइजी इस्पिल इस्टिलिंग गलत लिग रहा हूं अबे यार अबे अभी क्या है एटी सी हजार्ड यह रहा हूं वेबसाइट का खुल रहा था और कोई दिक्कत नहीं वेबसाइट को खुलने जाओ यहां पर मैं एड्रेस प्रेस्ट मारूंगा और असाथ से 10 के साब से देखूंगा सेकेंड केटेगरी या फस्ट केटेगर ही नहीं सेकेंड कैटेगरी देखूंगा क्योंकि मेरे को कोई रिपोर्ट नहीं भी लिया और ना मेरा कोई अभी डरस है काम का मैंने सर्च मार दिया एंड़ एंडधन डेंडेंस 7-10 सेकने केटेग्री यह 110 एंड नो लूट कि तो 1010 और यहां पर मैं बढ़ लेता हूं 110 औ दिया कि विंड एक्सपोजर आपकी कंपनी में कौन सा यूज होता मुझे नहीं पता है या इस टेट के लिए काम कर रहा है इंपूट में क्या दे रहा है दे रहा था तो इसमें दो थटी ले लेता हूं जबतार जो आपका ग्राउंड मांट में जो आपका वो और रहता है ना बाउयर साव लगा ग्राउंड मांट में यह रहते हैं तो मैंने इसलिए 30 लिया अगर आपको कभी 10-5 दिया होगा यार फोड़ा लॉजिक लगा हो यार 10-5 डिगरी टिल्ट कहां होगा इसका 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 जो इस्ट्रक्चर है तुम्हें लगता है 10-15 डिगरी पे इसमें कोई बच्चे फिसल सकते हैं आराम से इनका सर्वार फूट सकता है तो 10-5 तो मेरे को लगनी रहा 30 डिगरी टिल्ट है मैक्सिम्हां ठीक है तो मैंने 30 बढ़ा साउथ फेसिंग ग्रेड मेरे को पता ही नहीं मैं डिफॉल्ट रहने दिया पाइप ट्यूबीं डायमेटर या ते यह दर दो होता है या तीन होता है ज मैं एक-दो साल पहले काम करता था तो मेरे पर जितनी फाइले आती थी इसकी तो ज्यादा तर मैंने पाइप ट्यूबीं डायमेटर में इसको दो दो डायमेटर वाले ही मिली इसक्रू लेंथ इसक्रू के लेंथ पूछ रहे अब 63 इंच है इसे डिफॉल्ट ही रहने दो क् पर पाग कोई रिपोर्ट नहीं है वैसे आईरेंगर इसके साथ हमेसा रिपोर्ट आती फ्रीस्त और डेफ्ट प्रिस्त और डेफ्ट 3.5 क्योंकि मुझे पता नहीं मैंने इसलिए ऐसी बढ़ दिया फ्रीस्त और डेफ्ट प्रिस्त और डेफ्ट एक सेकंड मैं भूल गया इस आप टेंशन मतलो कि यार यह तो सब्सक्राइब से पता भी है कि नहीं है रहे भाई साब मेरे पास कोई इंपूर्ट नहीं है फाइल का कि इसलिए और मेरे को ध्यान में नहीं है तो इसलिए मैं ऐसी मैनुवल भर रहा हूं से लेकिन आपके पास रिपोर्ट आती है ठीक है कि क्रिस्तों डेफ्ट क्रिस्तों डेफ्ट मेरे इसाब से इतना तो नहीं रहता आप 1.5 के सम्थिंग रहता है इससे सेव कर देते हैं अब यह पूछ रहा है बस पूरी फाइल में तुमने जितना अभी तक भरा ना इसको गोली मारो में चीज अब है अरे यह चीज यहां से देखना ठीक है अरे इसका पूछ रहा है तुम्हारे अरे के अब यह कहां से पता चलगा आ रही यार इंपूट में तो कुछ दिया ही नहीं था भाई यह बंदे ने प्रपोजल दे रहा एक दो पहले एड कर लेता हूं ठीक है बाकि बाद में ठीक ह यह hating tarti us पहले चार ज्ोट खार टीक है इसमें बैसे कितने अप्सन आते है चार-बांच चार-पांस थीन मैंने चार वरे मेरे चुक चार रो देख रही थी इक दो तीन चार गैतुमसमजर के छार कि क्येgू साबेसING चलते हैं अब फूचर कॉलम कितने है वाई साब देखो अब यहां पर दो मॉडूल कम है वह उसका फंडा भी समझाऊंगा अभी बाद में पहले मैं यह गिल लेता हूं ठीक है यह आएगा नहीं क्यों नहीं आएगा ऑफसान ही नहीं मैं चौते हो उसका कैसा डून तो रिपोट्टोमें ऐसी ही बनाने ही पड़ेगी क्मेवर॓ं एक वो चांटीज हूती है क्या और मैं तुम्हेसा किया यूटे आक्जीज होता है नहीं Welcome दिखो जब कोई धर बना रहे होते हैं जैसे तुम्हारा घर मरन रहा कभी तो दौई q a वाला जो तो है रिपोट एक बिलो आफ माटिरियल टाइप को होता है या उसे दिखाने के लिए हुता है कि Кон rests a बैकसिंमwr इस फान भीचुका है तो मैं से तो से बॉल मत कर देना यहां से से इस्ट वेस्ट परिस्पान यह सब न आपको इन्पुट में दिया रहते है वैसे तो यहां पर मेरा पूरा रिपोर्ट बनके आज चुका है यहां चला गया अच्छा वो तो यहां उपर है तो यहां से आपको सारी चीज़े डाउनलोड करनी पड़ती है अब मैं बताता हूं आपको यहां से क्या क्या डाउनलोड करके आपके आउट फूल्डर में रखना है ठीक है सबसे पहले आपको रखना है रिपोर्ट फीडियो पहले नंबर पर यह बोले जनरेटिंग प्रोजेक्ट रिपोड अभी जनरेट कर रहा है ओहो डाउनलोड हो चुका है ठीक है देन वाट आई टू एरे डी एकसफ यह सबसे में चीज़ है इसे अमेसा डाउनलोड करना ए आपके फाइल में काम आता है ठीक है एरे डी एकसफ तेन आपका जो तीसरा चीज़ होता है वह था आपका बॉंब पीडियो फिलॉफ मेटीरियल कर ठीक है इसे भी डाउनलोड कर लो देन बच्छे दू इसको ओपन कर लेता हूं कि खुल चुका है देखिए सारी डिटील्स इसमें आ चुके हैं कि मेरा एरे ऐसे बनेगा कुछ यह हो गया इसने सारी रिपोर्ट बनाके देदी मुझे और घुट देखो कंपणी में काम सीखने में और मेरी वीडियो देखनी में क्या फाइदा है कंपणी में जब आख काम करते हों तो मेरे को याद है जब मैं जवाने में कंपणी में काम करता था तो तो मुझे कोई इतना नहीं पताता था, तिकत होती थी काम सीखने में, ठीक है, एक तो आपको ये वाला चीज जो है, इसे उठागे, कंट्रोल सीख करके, आपके कैड में रखना है, ठीक है, एक तो ये चीज आपने कैड में रखनी है, इस चीज को अपने कैड में सेव कर लीजे, बॉक्स में या पर बना, क्योंकि ये दो, इसमें जो दो चीजे होती नो, वो जाती है, अगर आपकी कमपनी में नहीं जाती तो अच्छी बात है, या आपका जो भी प्रोजेक्ट है, उसमें नहीं जाता है, तो बड़ी बात है, लेकिन ये तो जाता है, मेरे इसाब से हर कमपनी में, ठीक है, मैं दो चीज बताऊँ, एक आपका ये जाएगा, और एक आपका ये वाला जाएगा, जो सबैरे वाली चीजे रहती न, ये आपकी जाती है, फाइल में, ठीक है, तो इसका दिहान रखना, इन दो चीजों को, सेव कर लेना, देखें, उसी पराई स्ट्रक्चर बन के आ चुका है, ठीक है, ये दो चीजे आती हैं, आपकी, ये सबैरे डिएफेक्स, ठीक है, देखो, ये चीजे आपकी, आचुकी है, ये आप है, जो जो चीजे हमें, चाहिए थी, टेकिन, ये चीजे आपको बताना, कहां से पता चलता है, कि मेरा फाइल में क्या क्या जाएगा, जब आप अपनी, अपने रिपोर्ट वगेरा निकाली थी ना, अपने रिपोर्ट वगेरा कहां खुली होंगे यार, जब आपने आपकी रिपोर्ट वगेरा बनी होगी, तो इसमें ना, बना दिखा रहता है कि आपको क्या-क्या चीज दिखानी है, वो ही आपको कैड में दिखाना पड़ता है, देखो एक मेर को ये वाली चीज दिखानी पड़ेगी, और एक मेर को ये वाला चीज अपना कैड में दिखाना पड़ेगा, ये स्ट्रक्चर है उसका, और ये स्ट्रक्चर अगर आप ढंग से देखो तो ये स्ट्रक्चर ये वाला है, ये लेकिन मुझे नहीं पता कि यह मेरा साइद यह लग तूट के आया लेकिन यह आपके मॉडूल का मॉडूल के लेंथ वगयरा है यह विड़त है और यह काम यह नहीं होता है कि आपको यह मॉडूल इसकाम नहीं आता है कि आप इससे यहां पर लेटा हो गए यहां पे इनके तरह नहीं जी तो आपको खुद बनाना पड़ेगा यह तो शू करवाने के काम आता है बागी इसका कोई काम नहीं होता ठीक है एके एके और एके चीज़े तीन चीज़े आपको फाइल में दिखानी बढ़ती है तो अब ड्राफ्टिंग स्टार्ट करनी चाहिए मुझे में पार्ट वहां आपका वही था जो मैंने बताया आपको बताया रिपोर्ट बनाना में काम वही था कि आप टेंशन मतलो आपको मेरे वीडियो सा आइडिया तो मिल जाए रहा है मेरे पास इन्पूट में ज्यादर कुछ नहीं था यह आ गया मेरा एड्रेस तो मेरे को एक घर भी ड्राफ्ट करना पड़ेगा इसकी प्रॉपर्टी भी देखनी पड़ेगी तो मेरे पास तो नेयर मैप लेकिन दीखो एरियल विंसिटी मैप पगेरा तो आपको काटना आ बता हुआ है वह मेरे को साथ बताने की जुरूत नहीं तो मेरे नियर मैप खूल लाता है तो मैं रिपोर्ट चेक कर लेता हूं तो मैं राफ्टिंग यहीं से कर लेता हूं अब देख लेंगे आपको भी नहीं नहीं चीजें पता चल जाएंगी कि प्रॉपर्टी कहां से मिलती है तो मैं सबसे पहले यहां से एक घर का स्जिप काट लेता हूँ छोटा सा यह मेरा थरीक्रा काम करने का जिसे मैं अपने पिक्चर्स वाले फोल्डर में आर्फ नाम से शेव कर लेता हूँ यहां पर पेश्ट मार देता हूं पोल गेट वाला पेश्ट कि मेरी वीडियो थोड़ी बोरिंग हो सकती कोई कि बहुत लंबी खिच जाएगे लेकिन कोई दिख्यात नहीं कि वहां पेश्ट क्या है यह ना बड़ा अभी इतनी बड़ी प्रॉपर्टी यही होता है भाई ग्राउंड मांट की फाइल में कोई दिक्कत नहीं है मैं तुम्हें स्वाट ट्रिक्स बताने के लिए तो गठा हूं कोई नहीं मैं एक प्रॉपर्टी का ना एक वह कार्ट लेता हूं कि देख लेंगे ग्राउंड मांट में ज्यादा तरह है ऐसे बड़ी बड़ी प्रॉपर्टी यहां रहती बहुत दिक्कत होती है बहुत दाइमेंशन देनी पड़ते हैं प्लेयर्स और इसमें कहीं डाइमेंशन आपने का भी होता है कहीं पे मेरे को राइट क्लिक्स चलो और वैसे डाइमेंशन आपना बहुत जरूरी क्योंकि मेरे को प्रॉपर्टी भी तो स्केल करने के लिए कुछ चाहिए तो उसके लिए तो मुझे मेरे कुछ जहां तक पता है इसमें ड्रॉव करने का ऑप्सन नहीं आ रहा है यहां से यहां से मेजर डिस्टेंस अप्ग्रेड करने के लिए बूल रहा है कोई बात नहीं और भी ऑप्सन है यह क्या चीज़ है एक मिड़े एक मिड़े इसमें प्रॉपर्टी आ रही है गूगल में अरे भाई मेरा काम हो गया यह जो चीज़ देख रहे हो तुम यह लाइन जारी जो वाइट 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 यही प्रॉपर्टी है ठीक है तो मैं बटा बटा काम स्टार्ट करता हूं कि अंहिए अधिक्र को घर को थोड़ा उमें गडर को छोट्पा गड़े चुका हूं धन मेरे को क्या करना होगा मैंना एक काम रखता हूँ और जान सीना है जलो ठीक है कोई दिक्कत ही मैं है पहले है इसे छोटा कर ले कि कैड में कुछ दिक्कत आ रही है F9 के वेज़े से हो गया है ठीक है हाँ सुरुवात मैं करता हूँ प्रॉपर्टी से और मेरे को एक और फोटो चाहिए थी घर की कोई बड़ी फोटो जिसमें मैं एरे को भी देख सकूँ कि मेरा एरे था कहां पर एरे का फोटो यहां था उपन विज फोटो इसको मैं करता हूँ कॉपी और आप भी ऐसे ही काम करिया जो आपके प्रपोजल है उसे बगल में रख दीजिए आपके काम आएगा फिलाल मैं यहां से सुरुवात करता हूँ पहले तो मैं घर को ही स्केल करूँगा और तो मैं घर को कहां से स्केल करूँ तो भी एक छोटी डामेशन ले लेता हूँ देखो ग्रांड मांट में घर पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता मैंने पिछली वीडियो में भी बेखले के च्बंदद में घर अपने आम अंग बना रहा है Leaf तो उसका कोई दिक्कत नहीं है हाँ सैथी स्विट थी इसकी डिस्टेंस तो मेरा तरीका तो यह घर को स्केल करने का मैं एक लाइन खीची थी उसको सैथी स्विट पर आगे आगे यह सैथी स्विट ओ भाई साथ ना बड़ा कि लगा था कि यह घर ना बड़ा होगी होनेगा कि मेरा घर स्केल हो गया लेकिन वैसा हमें जरुत होती है घर को डाइमेंशन आपने की क्या घर साई स्केल हुआ है नहीं बता भाई सेथी स्विट ठीक है अच्छे तरीके से स्केल होग है घर मेरा तन वस्चा है दूना धर की ड्राफ्टिंग स्टार्ट करता हूं है फेट प्रेरा पीसी पताने क्यों हैंग मार रहा है आच भी आजा और ज्यादा तर कोशिज करिए जो आपने सही एक अच्छा स्नैप एंगल लो पहले देन काम को स्टार्ट करो ठीक है लिट कमांड एक्सलेंट मैं घर को रही से ड्राफ्ट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेर को आपको समझाने ना कि घर की ड्राफ्टिंग सिखा रहा हूं है तो कि इंसन मतले ना एक अपर घर का स्नैप एंगल चेंज हो गया है यहां पर आपको भी घर का स्नैप थोड़ा बदलना पड़ेगा क्योंकि घर थोड़ा अलग डाइरेक्शन में चल रहा है कि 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 ऐसे कि राउंड मांट की फैलो में वैसे रूफ ड्राफ्टिंग की कोई एरर नहीं होती कि मैंने च्छतरी नहीं बनाए रूफ को हैं सब को इसी ही नहीं है कि पैनल जब लगी नहीं रहे हैं रूफ पे तो कि रूफ का क्या लेना देना है कि फटा फट से आर इसको ड्राफ्ट लेता हूं एक है कुछ चीमिनी है कि कि अपि यहां से सलाह एक बार स्नैप एंगल अच्छा होई पिछड़ों रूफ नहीं थी भाईव साहब हालत खराब हुजाती इसे बनाने में कि टेंटर है ठीक है कि यार कितना लंबा अगर है कि यहां पर वीडियो स्कीप कर लेना यार ठीक है लाल मैं घर का सिर्फ आउटर आउटर ही कैप्चर करूंग क्योंकि मेरा मूड नहीं है इसे बनाने का भी कितने इस मैंप एंग अधने पी एंजी मैंप अंग कमांड चला दिया मैंने एंड देन मैं धिरे-धिरे लाइन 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 बनातर होंगा इसको भी कवर कर लेता हूं अब लिट कमांड एंटर अपर आर कमांड घर का थोड़ा डाइरेक्शन थोड़ा लगता घर का इंपस मैं घर को कवर कर रहा हूं कि असी कवर हो जाए तो बागी तो जाया हूं आधिक है फिलाल घर का में आउटर बना दिया है कि अधिक जाद में जाधातर में लड़का का है रौपर्टी बनाने में धिक्ति। प्रापर्टी बनाने में में एक दिखती यहीं पर होती है उन्हें यही समझ में याथा कि घर की प्रापर्टी को कैसे स्केल जाते हैं वो घर के सहारे डरॉपर्टी को सेल बुवशनलगे ज़ता हैं घर बड़ि यहीं पर गड़ता है तो यह गलती मत करना और मैं इसको सेब कर देता हूं एक और SPL कमाड़ चलाता हूं देखो ड्राइवे वगेरा तो SPL कमाड़ से बनावतों जाद अच्छा रहे तो R कमाड़ से बनावे हुए तो और टाइम लग जाएगा भाई इतना टाइम नहीं होता तो यहां से लाइज जा रहे है S…S,S…S,S….S … कर दिलान राइन है लाइन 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 इथे रोड इधर जा रही है बट वो फोटो में आ जी दिख रही है और यहां पर सर्कल कमांड ले सकते हैं बनाने के लिए अगर साफ ना दिख रही है फोटो को कड़के यहां पर फीड को थोड़ा ऐसे गड़ता कि आपको अपने आपकी घर की लाइने आपको साफ दिखें ठीक है ड्राइवे बनानी के लिए मैंने बताया कि SPL कमांड चलाओ ड्राइवे ऐसा भी नहीं कि आप आर्ट करते होगे ता में हिस्सा लेरा सजा रहे हो उसे कुछ नहीं है बना तो जैसा ठीक लग रहा है मैं फिलाल के लिए यार इस ड्राइवे को यहीं पर जोड़ देता हूं तो यह मेरा ड्राइवे बन गया मेरा घर बन गया जैन मुझे एरे ढूंड़ना था यार एरे मैं इस पर्पोजल को तोड़ा जूम कर देता हूं कि अब पाउस का उसनी यार एरे कि सपेद पटी के ऊपर की तरफ लग रहे है यहां कहीं पर यहां पर यहां पर यहां पर कैसे बनाए ठीक है तो मुझे क्या करना पड़ेगा इसका एजिमत भी अलग है इसका एजिमत इसके हिसाफ़ से पुश मखर गया है तेरे का एजिमत भी अलग है लेकिन बहुता आफ को इंटूट से मिलेगा एरे का एजिमत यह है एज आपको फाइल में ठीक है तो यह डेटेल तो आपको इंपूर्ट में मिलती है लेकिन मेरे पास इंपूर्ट नहीं है तो ऐजीमत बैसे आपको ऐसे ही रखना पड़ेगा जैसे घर की तरफ साइड तो मैं क्या करने वाला हूं मेरे को को अ ओ ओ मोड्यूल की लेंथबीदे चाहिए तागे मैं एक मोड्यूल को यहरा 71.69 अपून इंटो चालीज है इसमैर यह एक पाइंग्स, जीरो, एंटर मैं एक एरे बनाऊंगा, RE, C, E, ENTER, SIPP, E, RET, SEB, RET, 71.69 इंच 25.2 यह मेरे एरे बनी एए मॉडूल भी मेरे लेंड़ इसकेप में तो इसी उसमें मेरे को रखना पड़ेगा ठीक है और मेरे कॉलम थे 3, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 12 12 12 के दिश्टी ओ एंटर मैंने एक को पकड़ा यहां पर रखा में एंटर 0.25 इंच एंटर ओके तो मैंने एक मॉडूल को पकड़ा और एक दबाया ए आर एंटर एरा एंटर ले लिया कि कितने होगे कंट्रोल बन वादा होगे मेरा था 12 तो मुझे दो डिलीट मानने बढ़ेंगे इसे पकड़ा इनको co enter एक एरे पकड़ा और यहां पर रख दिया ठीक है उपर वाले सारे एरो को पकड़ा m enter 0.25 enter अभ मेरे को दो और एरे चाहिए ठीक है इन सब को पकड़ा और मोडिल की लेयर में डाल देता हूँ मॉडूल के लिए में डाल दें अब बारी है रेल की कि इस नहीं है प्रैंग कि जी रो एंटर कि यह यह मेरा एरे तयार हो गया अब मुझे इन पर रेल डालने बड़ेंगी कि एक एक सेकंड कि इन भी रेल ना उल्टे में आती हैं कि ऐसे में कि यह दिखतो रहे हैं लेंड इसकेप लेकिन एक्चॉल में देखोगे ना यह लेंड इसकेप नहीं पोर्ट्रेट में खड़े में हो मेरे को कहां से पता चला जो मैं डिख से निकाला ना जो यह चीज ना यह रेल थी त्विंसे मुझे पता चला कि रेल मेरी ऐसे में आएंगी और आएंगे लेंड इसकेप में आएंगे ना कि ऐसे में आएंगी तो यह गलती मत करना कि दीएफेक्स के आधार पे चलना रिपोर्ट के आधार पड़िए मैंने इन सब को पकड़ा एयार एंटर एरा एंटर कि मैं बीच में अटाग गया था क्योंकि मेरे कुछ डाउट हो रहा था कुछ कि मैंने अपने डाउट कुछी क्लियर कर लिया यह मेरी बनगे रेल तो यहां तक है त्यार हो गया अब आपकी कंपनिया आपके प्रोजेक्ट में वह आपको कहेंगे अगर कि तुम है जो मेरे को पूरा इस्ट्रक्चर ही यहां पर लागा के देना तो उसकी टेंशन मत लेना को कोई बड़ी चीज नहीं है वह सब आपको जो दूसरा वाला डी एफक्स ता कॉन्स वाला यह वाला कि नहीं आइधिंग वाला यह देखो यह चीज देख रहे हो जो मैंने आपको बताया था यह मॉड्यूल है यह हमारा रेल है तो आपकी कंपनी में क्या होता है कि आप डी एफक्स डी एक्स एफ यूज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो तो डिपेंड करता है बट सिस्टम पूरा ऐसे ही लगेगा जैसे मैंने आपको बताया अगर आपको पूरा इस्ट्रक्चर के साथ बनाते हो मतलब कि पूरा इस्ट्रक्चर एक साथ रखते हो तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है आप इन चीजों को उठा के और रेल के उपर रख दो कि इनको ऐसे उठाओ अगर आपकी कंपनी किस हिसाब से चलती है या आपका प्रोजेक्ट में बताया हो ऐसा कि भाई हमको वहीं चाहिए तो कोई बड़ी बार दिक्कत नहीं ऐसे उठाके लगा दो असी तना ही काम लेना बड़ता है कि मैंने शहरे को पकड़ ऑओं यह था जबाया च्यूब के इसे लिक्तायक सिंहें अइसाम से अब रख दिया रहता है कि में अपके इंपूट में दिया रहता है मैंने मेरे पास कोई इंपूट नहीं था तो मैंने ऐसी सीधर रख़ दिया ठीक है एक और केस कहीं प्रोजेक्स में वो आप्टिमाइजर दिखाते हैं इनके उपर कहीं उसमें नहीं दिखाते हैं अगर दिखाते तो लगा तो नहीं दिखाते तो मतलगा इंपल से बात ठीक है देन नेक्स्ट बार ही है मेरी प्रॉपर्टी की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी यही प्रॉपर्टी में कंट्रोल सी देन कंट्रोल भी एक कर दिया ठीक है अम मेरे को प्रॉपर्टी को स्केल करना है और कैसे करो हूँ तो खुदी निकाता मैं तुम्हें कैसे बता हूँ कि क्या हूँ यह भाई प्रॉपर्टी कैसे स्केल करो यार मैंने यहां से यहां तक की डिस्टेंस आप लिए यहां से पकड़ा यहां पर यहां पर क्लिक करके साथ साज पतर फिट एंटर ओ तेरी भाई साथ इतनी बड़ी प्रापर्टी अरे भाई साथ इस चीज़े डिलीट मार जेता हूं है ठीक है चलो प्रापर्टी को ड्रॉ कर लेते हैं और क्या दिक्कत हैं हाँ तुम्हें दिक्कत आप यहीं पे करते हैं आप घर के साथ से प्रापर्टी बना लेते हो अगर प्रापर्टी को स्केल करो अगर आपकी प्रापर्टी बहुत बड़ी है तो प्रापर्टी को स्केल करो आप सीरी बात अब देखो यहां तक वो लब कितनी लंबी प्रापर्टी वो तो यहां पर आई नहीं अरे उसका उसकी टेंशन मतलों तुमको सब हो जाता है अब मैं घर को वहां से उठाके इसके ऊपर रहूंगा भाई आज की वीडियो तीन चार घंटे की बनेगी में असला करा है और इसको मड़तों मत करो या अभी वो रहीं है हाँ मैं तुम्हें एक और चीज बताऊं का आज की वीडियो में वो चीज बताऊं मैंगी कैसे वोलाइन नीं वậyति बूलगे मैं पारिव प्रापटी जिसमें चोती दिखाते रहे लाइन कुलाल के लिए मैं इसको कम हूं यहीं पर बंद कर देता हूं सुप है कि आपको स्केब करना है और और करना है को अरिजनल फॉर्पर्टी दिखानी होती है पर जितनी उसकी ओर इनल डिस्टेंस होती है तो मैं इसको थोड़ा यह कर देता हूं और हमेज़ा मैंने बोला था हर चीज में बैक अप लेके चलो तो फाइल में बीना एक बैक अप लेके चलो सबसे बड़ी बात सेव करते रहो हुँआ है ठीक है तो मैंने ड्राइव पूरा इसलिल नहीं बनाया क्योंकि मैं प्रॉपर्टी को बहुत ज्यादा च्छोटा करने वाला हूं क्योंकि यह मेरे पे सेट नहीं हो पाएंगे आगे जाके इसलिए कुछ गडबर सी लग रही थी मुझे इसको ऐसे कर देता हूं प्रॉपर्टी च्छोटे करने का तरीका क्या है यह तो यह तरीका है मैं यहां से प्रॉपर्टी को स्केल कर दूँगा जहां तक मेरे एरे हैं ठीक है एक तो यह तरीका है दूसरा तरीका क्या है एक एक लाइन को पकड़ के जब तक आपका पेज सेट ना हो पीवी बन पर तब तक ऐसे करते रहो बट यह बहुत लॉंग पकड़ो सबको इसकेल मार देता हूं यहीं से सीधा एक पॉइंट पकड़ता हूं और बहुत है इतना और इस क्या मूँ यहीं पर ऐसे बंद कर देता हूं ठीक अब तो यह होई जाएगा दूसरी चीज आपको हमें से इस वाले पेज पे जाके इस वाले पीवी बन पे जाके एक हमें इसे चेक करना है कि मेरा घर इसकेल हो रहा है रह delegating कि नहीं तो कीजिए अपनी लेयर में नहीं है इस इहां पर दीखे नहीं रहा है कि तो सब सब देंसे प्रॉपटि लाइन की लिएर में डाल देता हूं पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी की जालता हूं हुँ है क्योंकि मेरे घर पे इकमेंट लगे यह सको टी वी रूप के लिएर में डाल देता हूं मैं एवी आई रूप के लिएर में घर को डाल दिया कि मेरा drive वे है अब आए डी जीरो पर आता हूं यहा हूँ है स्केल कैसे नापन यहां पर खोला यहां पर इसकेल देता हुआ बहुत जाला बड़ा हो जाया हुआ हुआ है तो मैं इस पेज पर देखूंगा बहुत बड़ा और भाई नहीं आए तो मुझे जादतर वन बाई 64 पर रखना पड़ाए या फिर प्रॉपटी थोड़ी और बड़ी गंड़ी लेकिन मुझे लगते हैं वन बाई 64 पर अच्छा अड़िजस्ट हो जाया कि इसकेल के कुछ मात्रक रहते हैं जो आपको आपके किंपनी वाले बताएंगे तो इसका ध्यान रखेंगे इसके मैं यहां से से ऐसा ऐसा करके एड़िस्ट करता रहूंगा और आगे वाले पेज में भी देखता रहूंगा कि सब सही है कि नहीं है ठीक है आगे आगे वाले पेज पर गया तो पकड़ा ठीक मेरे हिसाब से बैटर है बहुत अच्छा है बहुत अच्छी पोजिशन पर स्केल हो चुग है तो आप भी ऐसी स्केल करिए अपने घर को मस्त करके हैं कार राहीवी का कलर में न पिंक कर देता हूं कि पुद्धी खिंगी का प्रेड कर देता हूं कि ग्राउंड मांट में फायर सेट बैक नहीं जाता है यहां लगेगा कि मां कमांड चला दी मैंने कि एच्पी एफ एंटर तो थोड़ा और गुमा के पूरा यहां तक बना देता हूं को यहां से गुमा यहां यहां कि और इसको जॉइन कमांड मार दीजे ताकि सब्सक्रा रहे तूटे ना ठीक है इतना काम हो गया घर आपका भी ऐसे मत बनाना मैंने तो आपको समझाने के लिए घर को पूरा बनाना ऐसे अंदर की तरप से जैसा हो एक्च्वल में तो आप ऐसा ही बनाना ठीक है यहां पर आपको दिखाना पड़ता है आपका एरे के यह वाली डाइमेशन और एक यह वाली डाइमेशन ठीक है तो будете चौरा हम और पिद्वेशन और और देत क्ट्रोलव kaz dönक को पिद्वेर को सा पिट्वेशन गांच सर्क्षा कैसिक अन्यूड फूर में डाइमेशन ठीकांपिक्षा का नो थिए क्वी दून सौ है यह विए फूह ॥े तरॉफ। धॉद का शुड मृट मौ लाइख कि एक्स्टा हाइट कि अधिए तो ज्यादा हो गया गाइज तार फिट कर देता हूं तार फिट भी ज्यादा हो गया एक फिट तो मैं देचुका हूं और ये चीज है ये डायमीशन आपको देनी पडती है ठीक है और अठीकन हो ग्रॉंड नॉट में Umstate पहले भी का था इसमें आप अपकर तिसक्तकी डायमीशन नहीं देते घर से डायमीशन नहीं कि ऐसे कि ऐसे ऐसे और तो कौन सी लियर में डालों चलो इसको भी इसी लियर में डाल देता हूं लाल के लिए कि मुझे लगता है अगर दिखा आपको सब डाइमेंशन के हाइट छोटी बड़ी करने हैं यहां पर स्लेक्ट से मिला करो कांट्रोल बन करोगे तो यहां पर टेक्सटा हाइट लिखा है तो सब की टेक्सटाइट एक साथ बढ़ेगी ऐसे तीन फिट कर देता हूं ठीक ठाक इस दिख जाएगा एक यह तीन फिट करती एरो साइज बढ़ाने है स्लेक्स सिमिला करो क्न्ट्रोल बन करो एरो साइज तीन फिट करतेता हूं एरो साइज बढ़ा होगी बच्छा दिख रख दीक है यहां तो कामब और एक और दाइमेशन हो है मॉडूल से प्रॉपर्टी छी लाइन तक के डाइमिशन में चीजब ड्राफ्टिक में गलती मित करो और और यह तर से होँ आर एक में इपर से देता हूं और यही करके फाइल पूरी बना देते हैं कि यहां पर जाओगे पता नहीं बार-बार क्यों बंद हो जा रहा कि आपको ऑरिजनल डाइमेंशन डान नहीं पड़ती अपनी फाइल में तो गूगल मैप से भी डाइमेंशन दिख जाती है मैं प्रॉपर्टिक लाइन है 779.90 फीट तो मैं यहां पर जाओगा यह वाले डाइमेंशन है तो क्योंकि हमने इसके लिए प्रॉपर्टिक हो तो हमें एक्ट्वल डाइमेंशन डालनी बढ़ती है तो इस बात का खयाल रखें तो यह गलती कभी मतलब ना हमें सो औरिजनल ड प्रॉपर्टिक लाइमेंशन घटगी होगी तो इसे भी गूगल से यह वाली डाइमेंशन यहां से एक अंदाजा ले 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 लिए ले ले लिए तो फिर तो बड़ी तरीका मैं ऐसे नहीं करता मैं एक्ट्वल मैं यहां से डामेंशन ना पोंगा ना की उदर से ठीक है एकटी डामेंशन यहांसे ना पो इसके औरिजनल डाइमेंशन है आपको असमें ब्रेक लाइन टो दिखाने पड़ेगी ब्रेक लाइन बनाने के से बेस्ट तरीका जो मैं फुद यूज करते हूं एक लाइन कमांड मारों ऐसे लेंटर ठीक है एकसल एंटर एंटर 110 एंटर एंगल लिया हमने ठीक है 110 का एंटर दबाया मैंने इस पे क्लिक है एंटर दबाया एंटर पॉइंटर पे गया एक ऐसा अगर देखें इसी वाली लाइन को पकड़ो या फिर एक नई लाइन कीचो एल एंटर एंटर मैंने एक ट्राइंगल बना दिया अगर आपको इससे अच्छा तरीका पता है तो वही यूज करो मैं यह नहीं बोला कि यह वाला तरीका यूज करो मैं जो यूज करता हूं मैं वह बता रहा हूं ठीक है मैं इस कहलusi ट्राइंगल को इधर लियां और यह वाली लाइन डिलीट मार दी सिसको पकड़ा जॉईन मार दीया यह इसको थोड़ा स्कील कर देता थाकि थोड़ा बड़ा दिखें इसको पकड़ा Ctrl-C गिया Ctrl-V गिया आर एंटर इसे थोड़ा और छोटा कर देता हूं एक आड़ से लग रहा है इतना बड़ा तो पकड़ा एम एंटर और यहां पर कुछ चुपका देता हूं टेप से पकर मैं लाइन डिलिट करूंगो ने डाइमेंशन फिल जाएंगी नहीं लिए अच्छी बात है यह है तो ऐसी करकर के आपको तारी जगह पे यह वाली कमांड लगानी है कमांड बोलो मैं यह जिग-जैग लाइन लगाने ठीक है तो ऐसी लगा देना मैं फिलाल के लिए और इसमें मैंच कमांड चला देना प्रोपर्टिवल ठीक है इसा जिग-जैग लाइन बनाना सिखा दिया मैंने ठीक है तो अच्छा तरीका यह है जिग-जैग लाइन बनाने का ठीक है दिखाते हैं और उसकी कमांड उते हैं डाइन डाइन दिखा देता है लेकिन ज्यादा तर कमपनी नहीं मांगते किसी किसी कमपनी में ठीक है तो यहां अमारा अब अब हमें एक्टूप्मेंट लोकिशन ढूंड़नी है अगर भाइसा मुझे गूगल से दिखिया तो है तो फिर मुझे अंदाजा लगाना पड़ेगा आप अंदाजा मत लगाने मेरे पास साइट सर्वेस की फोटो नहीं है इसलिए मैं अंदाजा लगा रहा हूं ठीक है मेरे इसाफ से इस फाइल में एक्टूप्मेंट घर के अंदर ही हो गया घर पे कहीं लगा होगा और य तो अच्छल ने प्रपोजल में इक्टूपमेंट लोकिशन दी रहती है मैं बीन मैफ पर जाके देखता हूं मिव वहां से कुछ रप मिल जाए निध्याइंट धूणने के लिए के मेंचन अधी यह दोब लूने के लिए कॉb एद धन पेस्ट और एस्टिट एरियल वियू मेरे को बर्ड आई चाहिए जीते जैसी नजर मेरे हिसाब से मुझे पहले इधर उधर भी देख लेने चाहिए देखो डिंग मैप इतनी बड़ी है चीज़ है ना कि इसमें बर्ड आई से भी एकुपंट देखा जा सकता है तो तो यहां पर दिख रहा है यार पट्ट यारी पूरी है विक्मेंट ढूने की यहां है यहां भी नहीं है वैसे तो गहराच के तरफ होते हैं जादा कर एकुपंट्स तेकि मेरे को इधर नहीं दीख रहे हैं जो मैंने तुक्का मारा था वही एकुपंट्स था पर भी नहीं था मुझे कोई तार भी नहीं दिख रही है जो आ रही हो उपर से क्या इधर हो सकते हैं इकुपंट्स या फिर यह नहीं यह तो एकुपंट्स लोकिशन नहीं है जलो फिलाल के लिए तो मुझे नहीं दिख रहा है इससे बटे बहुत कि अधर साइड बहुत हेल्प करती है कभी कभी नहीं करती अलग बात है लेकिन मेरे पास अब भी एक और रखती वाकिए जिसका मैं इस्तेमाल करूंगा वह है जिलो डॉट कॉम इसमें फोटो रहती है मैं यहां से देख सकता हूं और मैं मायूस हो गया क्योंकि यहां पर फोटो नहीं है घर के कोई भी कि मुझे घर के इस हो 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 क्या यहीं घर हो तर कल भी वैसे ही है पट यह नहीं लग रहा है मेरे को क्या यहीं है रहे हो ना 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 यह नहीं है यह अलग घर है घर तो बड़िया बनाते हैं देखो ऐसे ही एक्पिमेंट के लोकिशन ढूंडी जा सकती है क्याइड छोड़ो मैं तुका माल लेता हूं यहां पर लगा दूँगा एक्पिमेंट थीक है मैं चल जाता हूं पीवीजीरो पे यहां पर आपको सिंपली वही रूफ के टेक्स के रहा है तो पकड़ता हूं है कंट्रोल सी कंट्रोल सारी मीटर और एमस की घर पर लागाता हूं अगर आपका पॉल पे है तो पॉल भी दिखाना पड़ता है आपको तार के लिए मैं यहां पर लगा देता हूं एक्व्मेंट लोकेशन कैसी डायरिक्शन में रखें एक मिनट पहले मैं एनमो डायमेशन क्यों नहीं हा रही इस पे जो हूं मैंने कहां दिया है यह तो यहीं पर तो यह आख क्यों ली राइस पे जो है मैं फिर कुछ भूल रहा हूं लेयर आउन मैं इने किसी और लेयर में डालता हूं तब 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 जाएं अनमो डायमेशन एनमो डायमेशन वन में डालता हूं देखो अब आगी और इनको मैच कर देता हूं इससे मैच कर दिया और इनकी ना थोड़ी हाइट और बड़ा देता हूं मिरको अभी छोटे दिख रहे हैं तो मैं क्या करता हूं और टेक्स हाइट को कर देता हूं अच फिट एंटर अब बड़िया दिख रहा है तो डायमेशन से साफ नजर आ रही है ठीक है तो एक ग्राउंड मांट की फाइल है तो यहां पर रूफ पर टाइक तो आएगा नहीं यहां पर हमें ग्राउंड जीए करना पड़ेगा जी एक ग्राउंड एरे तो यह तो चीड़े है तो आपकी फाइल इतने कूड़ा क्यों देखते हैं तो बताना क्या कारण है क्योंकि आप एक प्रॉपर उस पर नहीं चलते कि घर को ऐसे प्रॉपर ली दिखाना है हमें हर चीज को काम आपको सफाई से इस लेनी हो पाता है मैं की स्केल में एक ही आंगलपे लेकरे चलो है कि मैं एक ही स्नैप अंगल पर सारी चीजों की डाय्मेशन दोंगा इतने हमें ना ग्राउंड ऐरे कि at your secondailed अब बच्छा मेरा ड्राइवए प्रॉपर्टी-लाइव सब चीजि में पर अब यहां पर मेरा ड्रायव वे तो अब देखो जैसे यह टेक्स्ट है यह इधर है सारे कोई इधर है कोई दिक्कत है नहीं को पकड़ो ऐसे चंट्रोल वन दबाओ लेफ्ट राइट कर दो लेफ्ट लेफ्ट सारे डाइमेंशन आपके एक ही दीशा की तरह होनी चाहिए इन मेरे ड्राव भी ओ आगया एंड गसे प्रॉपर्टि लाइन कंका टाइग लाएं तो प्रॉपर्टि लाइन क लेवनый मैं नाया टाईग अधा लाए तो गभाल है कि आप लाइन का टैग नहीं है को अकुए दिक्षळ है बना लूंगा कि ए ई avk यह मैंने बनादी प्रॉपर्टी लाइन के स्टैग यह आ गया एम एंटर प्रॉपर्टी लाइन के टैग कंट्रोल सी कंट्रोल भी एकी गो पकड़ा और सब जगा पेश्ट मारते चलाई यह डाइमेंड्स हैं एक्चल में ऐसे नहीं दिखाते इनको बाहर की तरफ निकार लो इसे ठीक है अने गलती से चिपका दी थी इनको सबको बाहर की तरफ निकार लो मेरा काम है तुम्हें समझाना ना कि यहां पर सजावट करना है तरफ एक्चल बात यह है कि यह प्रॉपर्टी लाइन ही करते हैं यह वाला नहीं आएगा कोई हो और आएगा एन्मोड आए मुश्या भाई खुल जा भाई खुल जा इसमें यह नहीं आने चाहिए थे इसमें यह नहीं आने चाहिए थे पर रूप कटाएग यहां पर आपका अगया मीटर वीटर कहां भागे यह रहा आपका मीटर आ और अच यहां पर आपका मीटर मेस्पी लेकिन यह मीटर मेस्पी का जो हमारा वह होते हैं इक्यूपमेंट के टैक्स इन्हें हमेशा है ऐसे दिखाओ कि पढ़ने में आसानी हो उल्टा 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 कुछ नहीं देखो यह डाइमेशन नीचे की तरफ है तो मैंने इसे ऐसे ही मेरा में नाजा और उतलं के बहुन है टिक appeal ग्रॉट में क्या होता है हेमेरा मीटर एमेशन टार मेरा मेंख है ट्लमें जो अवह यहां पर लगाए खिजब यह इनवर्टर मेरा इनवर्टर पाइचांच अब जो मेरे और एक्टूमेंट्स हैं जैसे इसी डिस्कनेट हमेजा तुम्हारा MSP के पास ही लगता है पड़के इसी में खंफ्यूज होते हैं कि इसी डिस्कनेट कहां लगाऊ मैं युण आप एक जूंखर नुट नुरूम्फ दूंख से माईदर में इसके अगले वाले में दिखातें इसके अगले वाले पेज में दिखाने के लिए बता आ कि यहाँ पर जो हमारी वायर उती जंग्सन बॉक्स से पहले वह जाती कंब अधित ए तो यहां पर आपको एक टैग दिखाना पड़ता है कि मेरी इतने फिट की ट्रेंचिंग हो रही है यहां से तो अब आते हैं इसके मेन पार्ट पर इलेक्ट्रिकल पर इसका एलेक्ट्रिकल कैसे बनेगा वह समझाता होता तुम्हें तो यह उसके लिए मैं यह पकड़ लेता हूँ तो से बहले बाद मेरी कितनी स्ट्रिंग बनेंगी मेरी बनेंगी मेरी आइक्वी सेवन प्लस था इन फिस आइक्वी सेवन प्लस ठीक है मेरा इलेक्ट्रिकल डाइक आप भी टूड़ गया है तोरी कोई रिक्कत नहीं कि हाँ चलो मैं इस पर इलेक्ट्रिकल डाइग्राम बना के दिखाता हूं आपको वहां पर क्यों यहीं पर दिखाता हूं यहां पर इसका इलेक्ट्रिकल डाइग्राम कैसे बनेगा बैंग रिरू इंटर्ण देखे मेरे है आएक्वी 7 प्लस है और 47 मॉडूल्स है और जहां तक मेरे को पता है कि आएक्वी 7 प्लस में आए थीच तेरा मैक्सिमम स्ट्रिंग होती है तो तेरकम तेरा तेरा सुटी सेवन कि तेरा तेरा कि तेरा सॉरी मैंने कुछ गड़ पर कर दी मेरे चार स्ट्रिंग बना दी मैंने कि यह है मेरा एरे तो मैं कुछ ऐसा सा दिखा देता हूं कि मुझे यह तो पता नहीं कि तुमारी कंपनी में टेंपलेट में एरे कैसे होते हैं तो इन चीजों का ध्यान दवाई तुम्हें खुद रखना पड़ेगा कि मेरा एरे है और इनकी मैं कुछ इस परकार से दिखा देता हूं कि एक लाइन खीशता हूं कि यहां पर कि यह एंटर कि पाइचांस यह मैंने बना दिया आपका यह हो गया एरे ठीक है और मैं इसे नाम भी दे देता हूं कि यहां पर उठाके इसे नाम देता हूं कि इसमें सर्कृट बनते हैं किसमें इन फेज में ठीक है यह होगे मेरा सर्कृट इसको कापी करता हूं तो इस सर्कृट टू सर्कृट ट्री सर्कृट टू अर्यों अर्यों इस अर्ट ट्री और यह होगे सर्कृट टू को कि मैं चाहूं तो इन्हें और चुटा कर देता हूं कि जगा कम लगे कि लग छोड़ा इतना भी बाद कि इसना हो गया और यहां पर आते हैं मॉडूल का नाम कितने सर्कृट वन में थे मेरे बारा मॉडूल कि मैं इनके भी नाम लिख लेता हूं यहां पर आरह आरी सी तबले पॉर हंड्रेड पॉर हंड्रेड वॉर्ट के मॉडूल है ठीक है कि इससे यह अगर आप डी डवली जी भरोगे तो यह खुद आ जाता है लेकिन लेकिन मैंने डी डवली जी के उपर भी वीडियो बना रखी है बहुत अच्छे से बता रहा हूं तो आपको नहीं दिक्कत तो नहीं आएगी मेरे सर्किट फॉर में थे 11 मोडिल यहां पर 11 कर दोगा ठीक है अब तुम्हारा कॉंसा लाइन डाइग्राम थी लाइन डाइग्राम या वन लाइन डाइग्राम तो यह जो है यह ट्री लाइन डाइग्राम है ठीक है तो हर सर्किट से दो वायर निकलती है आपके घर में भी और मेरे घर में और वहां भी दो ही वायर निकलती है एक रेड़ वायर होती ब्लैक वायर एक्ट्वल में भी रेड़ ब्लैक ही होती है एक्ट्वल में आपने घर में देखोगे ना दो तार रहते रेड़ अलग बात है इन न जो इलेक्ट्रिकल इंजिनर नहीं हूं तो कुझे नहीं पता क्यों रहते हैं अब इतारे कहां जाएंगी मेरे घर पर नहीं इतारे जाएंगी जंक्सन बॉक्स पर ठीक है एक जंक्सन बॉक्स में जाएंगी साली तारे तो इस जंक्सन बॉक्स को भी मैं बड़ा दिखाता हूं यह है मेरा जंक्सन बॉक्स ठीक है तो नाम देता दाओं जे बी तो इत्रों आसमें कैलकुलेशन बेशिखा दो कैसे होती है अध्यार एक्शल भी मैं यह ना मेरा को टैंपलेट नहीं है तो इत्रों गूगल पर ढूंगा कोई टैंपलेट लेगी तो ठीक है यह सारी तारे जाते हैं हमारी जंक्सन बॉक्स पर यह एक्स एंटर को पकड़ेगे यह सारी तारे गई हमारी जंक्सन बॉक्स पर ठीक है तारे स्ट्रिंग से वायर गई इस पर जंक्सन बॉक्स अब जंक्सन बॉक्स से हमारी तारे जाते हैं कहां और सर्किट से सारी वायर कहां जाती। उस पर कंभाईनर पर है। तो एक यह कंभाईनर बना लेते हैं। सारी वायर है। इसे जाएंगी कितनी वायर है जाएंगी। इसलिए आप उसमें इंटर कनेक्शन में मात खा जाते हैं घर मेरी चार इस्ट्रिंग थी दो दो वायर आई दो चार छे आठ ठीक है आठ तारे गई कंबाइनर पर अकंबाइनर से से तीन तारे निकलेंगे लाल खाली एक न्यूट्रल की एक ग्राउंडिंग वायर ठीक है तो अगर आप इनकी प्रैक्टिस खुद करोगे न तो आपको अच्छा समझ में आएगा यह सारी चीज़ें इस तारें जो कंबाइनर में अस्वाइनर कि यह ज्यादा वायर होगी तो ठीक है कि यह से मेरा इतनी तारे निकली और इसमें लिए ठीक है कंबाइनर में चलीगी का नाम है तो सी कंट्रोल भी इस है कंबाइनर नाम देता है कंबाइनर कि कंबाइनर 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 पर तार ही चलिए कंबाइनर से होके ए needle फेले यति तार ही नहीं दो बेर पर इस प्रवज प्लिशे whisper लिए अ मैंगे करते होगे कंबाइनर के Squid से चाहिए लालों का एखच्छा होके गया वो लाल तार यह है है कमबाइनर आनने की मैं करना करा संस्राइब माइनर से का में यहां पर यहां पर दो और अधान पंड हर जो है में जा दो Southern ठीक हैं ग्राउंडिंग वायर मैं घारे के लड़ से दिखा देंगा एक न्यूट्रल एक ग्राउंडिंग के वायर चलेगे किसमें HDD में HDD है अगर आपका लोड ब्रेकर और तो नॉन चूज जाएगा अगर लाइन साइट टाइप हो रहा होगा तो चाहते हैं यह बात अपने बेज़े में बिठा लो कि यह होगी हमारा नॉन फूस एसीडी का सेम्बल कुछ कि अग्टर का इंजिनियर होने बनाया है कुछ ऐसा टाइप का सब्सक्राइब होता है नॉन फूस का कुछ ऐसा टाइब का अच्छा ना बनाव कोई दिखकत नीं बट ऐसा ही कुछ सिम्थिंग नॉन फ्यूस का थे लिग है तो है होगी हमारा नॉन फ्यूस एसीडीस्कनेट और रहे नन फ्यूस एसीडीस्कनेट से हमारी जाएंगी जहां घंज़्यावा इंटर कनेक्षण ओरहा है यह हो गया हमारा मीटर और हमारा MP देखो वाई उसने बोला था, लोड ब्रेकर अब आटेस तो हमिर च्शन की जिर आपफू द्री दे टेस्ट सा यससने ब्रेकर होगे यह ब्रेकर है मोई तो आप में द्नीज गा मैंने कुछ नीक है तारे इसी पे जोड़ती सीधे तारे जो थी मेरी वो यहां गई और ब्रेकर पे जोड़ गई और सीए हो गया हमारा लोड़ ब्रेकर अब हमें ब्रेकर कितने का डाला है और बंटी परसेंट रूल भी और मेरे पर MSP की कोई रेटिंग बगयर नहीं है तो ब्रेकर निकालने के लिए तो 1.21 इंटू 1.25 सेफ्टी फेक्टर इंटू पर्टी सेवन सैवंटी फॉन प्रेकर यानि कि पिछवत्तर का या आसी का ब्रेकर लगेगा वहाई इसमें MSP पर इतना सलॉट खाली रहा होगा इसे मैं जहां तक काई में बताओं लोड ब्रेकर का चांस नहीं रहा होगा इसमें लोड साइट टैक होगा या फिर कोई अलग प्रंडिशन रही होगी या फिर बैटरी वगरा कुछ लगरी होंगी यह भी हो सकता है इसमेंपेर का ब्रेकर जो मेरा काउन लगा MSP में और मैंने लोड ब्रेकर कर दिया ठीक है अब रही केल्कुलेशन की बात बताता हूं कि आइस आइवन और अलेक्ट्रिकल और केल्लेशन और और कैसे बताओं प्रता वायर क्वाइंटिटी देखो इसे खुद का ही बता के बनाना बटाना पड़ेगा और कि देखो मैं साब सीधी बात एक चीज समझाता हूं तो थोड़ा बड़ा कर लेता हूं इस इस कैलकुलेशन को देखो कैलकुलेशन हर कंपनी का अलग तरीका होता लेकिन आप इन चीजों को समनना चाहे ठीक है तो भी कैलकुलेशन होती ना वहर जगा सेम होती बस उनके तरीक के अलग होते पहले अरे टू जंक्सन बॉक्स वह बोलते नंबर ऑफ सरंट केरिंग कंडक्टर कितने एक क्कानटिटी की तारे जारी है आपकी क्वाइंटिटी केतनी है जाव चीज़ा दो चार चार तारे जारी भाई आज थारे ठीक है अब है जंक्सन बॉक्स को कंबाइनर सेनल तो चार चार एड़ आठ यी सेम तारे अब क्लिक करें आड़ तारें अम्बावन है पैनल टू MSP नहीं वाए यहां पे ACD आएगा और इसके बाद एक और वो जुड़ जाएगा देखो यह हर कंपनी की टेम्पलेट लगोती है अम्बावन है पैनल ACD, ACD टू MSP MSP टार्टाइक हो गया है अन्टू ACD टू MSP यहां पे ट्रेंच भी हो रहा था ठीक है ट्रेंचिंग में हमेसा EMT नहीं PVC वाइड जाती है इस बात का ध्यान रखना पाइप के अंदर से जमीन के अंदर से PVC से EMT चातों पर जाती है ठीक है ध्यान रखना कि इस कंबाइने पैनल टू ACD में तीन ही वाइड जारी एक तो तीन वाइड तो मैं यहां पर बढ़ देता हूं कर देता हूं तो पाहां अलो जाएगा बावार तीन तार को कोपी करेंगे डाल देता हूं तीन वाइड तीन तेंपरेशन को आज मैं इसका आगे नहीं बता सकता सुरी विकाज से आउड अफ रूल है एंड मैं सोच रहां अपनी टैंपलेट बनाओ उसमें सिखाऊंगा कल्कुलेशन कि मैं इन सारा तारों का खेल है और यह जो तुमारे ब्रेकर ब्रेकर यह करेंट होते हैं सारे नहीं का खेला और वीडियो आज की सबाब करते कि अधिक लाओगा लेकिन मैं अब जब तक कमपनी खुद की टैंपलेट ना बनाओ तब तक मैं आपको कैल्कुलेशन नहीं सिखा सकता मेरे को खुद की टैंपलेट क्रिएट करनी पड़ेगी किसी आधर कंपनी की टैंपलेट यूज नहीं कर सकता तुमको जगाने के लिए तो मैं खुद की टैंपलेट बनाओंगा तो मैं तुम्हें अच्छे से करते क्यों है यह लेंट्रिस्य इंजिनियर होता है। उसको बताते हैं कि वहाँ थे सब्सक्राइब करते हैं कितनी मूटी तार लगेगी और कि यह कलकुलोशन इसलिए होते हैं कि वही साफ उसकी स्ट्रिंग ज्यादा है तो से ज्यादा मोटी तार चाहिए लोड लोड ज्यादा आरहा है लोड एक स्ट्रिंग बन भी तो तारे कम लगेंगी इसलिए हम यह calculation करते हैं, ठीक है, तो electrical engineering का काम है, अगर आप electrical engineer हो, मेरी वीडियो देखे, तो आप लिए बहुत अच्छा है, और किंता मत करो, मैं चल्दी ही, मैं हाल दिलाल में कोई नई template बनाऊँगा, जिसमें मैं electrical calculation करूँगा, और तुमें भी सिखाऊँगा, बट यार, तुमना मे मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं, मझे बड़ा दुख होता है, सब्सक्राइब करो, शियर करो, लाइक दोगो, और वीडियो समान,